नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि मैकार्डी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है मैकार्डी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और मैकार्डी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं मैकार्डी कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है मैकार्डी कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर मैकार्डी कैपसूल का उप्योग किया जाता है मैकारडी कैपसूल को डॉक्तर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्ग को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्ग या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका Dr. Macardy Capsule को दर्ग की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादा तर अंटीबाइोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्ट्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए अंटीबाइोटिक दवाओं की वज़से ये साइड इफेक्ट्स ना हो इसलिए आपका डॉक्तर मैकार्डी कैपसूल को एंटिबायोतिक दवाओं के साथ भी लेनी की सलाह दे सकता है इसके अलावा मैकार्डी कैपसूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है मैकार्डी एक ब्रैंड नेम है मैकार्डी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है मैकारडी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन ग्रैबिप्राजोल और डोमपेरिडोल होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की मैकारडी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में मैकारडी कैपसूल की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में मैकार्डी कैपसूल की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुमें सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा मैकार्डी कैपसूल की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं. लंबे समय तक मैकारडी कैपसूल का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक मैकारडी कैपसूल को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B, 12, कैलशियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना मैकार्डी कैपसूल को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार मैकार्डी कैपसूल को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। मैकारडी कैपसूल की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब मैकारडी कैपसूल का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से मैकारडी कैपसूल को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन दी के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके। या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन दी के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की मैकारडी कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर मैकारडी कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। मैकार्डी कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। मैकार्डी कैपसूल की खुराक, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको मैकार्डी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं मैकार्डी कैपसूल को ले सकती है या नहीं। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए मैकारडी कैपसूल का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तंपान करा रही महिलाओं को मैं कारडी कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को मैकारडी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मैकारडी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं